नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं दर न्यूज आपकी साथ मैं स्विष्टी में शुरा देखे करनाटक में कॉंग्रेस ने जनता को एक बड़ी स्वागात दे दी है लेकिन इसमें ये बात समझ में आ रही है कि ये स्वागात नहीं है ये धोखा है और इसलिए भारतिये जनता पार्टी वहाँ पार बैंगलोर में प्रोटेस्ट कर रही है बहुत बड़ा धर्ना प्रदर्शन हो रहा है और आपको मैं पूरे विस्तार से बता देती हूँ कि बिजली के साथ करनाटक कॉंग्रेस ने धोखा कर दिया है और इसलिए करनाटक कॉं के यूजर्स के लिए वहाँ पर बिजली की दर बढ़ा दी गई है इसके साथ साथ आपको बतादे हाउसोल्ड के लिए भी बिजली की बड़ी सवगात करनाटक कॉंग्रेस ने दे दी है यानि बिजली के दामों में बढ़ोतरी हुई है करनाटक कॉंग्रेस के अंदर यानि कि ग्रेह जोती योजना जो इन्होंने बिजली के दरों को फ्री करने की बात कही थी उसमें एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आ गया है बिजली के दर बढ़ गए है बैस कॉम्स के यूजर के लिए 2.89 से बढ़ोतरी हुई है और वही मैं आपको अगर 70 पैसे की बताओं तो 70 पैसे सब ही को मतलब जितने भी तरीकी के वहोगता है उनके लिए 70 पैसे की बिजली की बढ़ोतरी हो गई है बैस कॉम्स के लिए ये यूजर है 2.89 सिब हाऊसकोंड के लिए या बाकी जितने कोवर्शल सें उनके लिए 70 पैसे बिजली की दर बढ़ गई यह करनाटक कॉंग्रेस का चहरा अब देखिए करनाटक में जब सरकार नहीं बनी थी तो तमाम ये बादे आये थें तमाम ये दावे आये थें कि हम करनाटक में एक बहुत बड़ी स्वगात दे रहे हैं देखिए इनकी पांच गैरंटी में से ग्रह जोती योजना की तो पूरी तरीके से यहाँ पर धज्या उरती दिखाई दे रही है और ये धज्या खुद करनाटक कॉंग्रेस ने चाइनीज में मतलब देखिए चाइनीज चीजे बहुत जादा देर तक नहीं चलती है और चाइनीज में जो दिखाई जाती है चीन की चीजे वैसे उल्टी होती है अगर हम बैटरी की बात करें किसी भी तरीके से बात करें तो देखिए चाइनीज गैरंटी मतलब नकली ग guarantee और यह शहदाद पुनावाला भारतिय जनतापारटी के रश्ट प्रवक्ता करनाटक कोंग्रेस पर देखें उन्होंने क्या कहा कि कॉंग्रेस Jiang धोका नकली गैरेंटी ग्रै जोती योजना के तहट करनाटक कॉंग्रेस ने जनता के साथ बहुत बड़ा धोका किया है इसके साथ आपको बता दे उन्होंने ये कहा जनता को उन्होंने समझाया है कि अगर मंथली कंजप्शन कैलकुलेट करेंगे तो केवल दस फीसद बिजल की लोगों को फ्री मिलने वाली है इन्होंने हिमाचल में भी वही किया इन्होंने हिमाचल में 300 यूनिट फ्री देने की बात कई थी वहां पर भी बढ़ा दिये महिलाओं को फ्री पैसे देने की बात कई थी वो भी नहीं दिये इसके साथ ही आपको बता दे राजस्थान मे कॉंग्रेस पार्टी है और चार राजों में कॉंग्रेस की सक्ता चल रही है लेकिन आपको बता दें अगरा धोख़ा जनता के साथ करनाटक यह बताएं पर कशिए को साथ करा किना्य। वो क्या दलील देते हुए पेश करेंगे उन्होंने जैराम रमेश, राहुल गांधी, सोनिया गांधी पर तंज कसा है भारतीय जनता पाची के प्रवक्ता शहजाद पुनावला इसके साथ ही आपको बता दे उन्होंने ये भी कहा कि उभोकताओं के दर को इन्होंने बढ़ा कर अच्छा नहीं किया है और ये अब जनता को मिली सोगात है जहां आपको बता दे अब तस्वीरे वाइरल हो रही है किस तरीके से करनाटा कॉंग्रेस पर लोगों का गुस्सा फूट पड़ा है आपको मैं ये भी बता दू उसके पहले भी एक तस्वीर सामने आई थी वा महिलाएं वहाँ पर जडबती होई नजर आई थी इसके साथ आपको बता दे वहाँ पर हमने देखा करनाटा कॉंग्रेस ने ये वादा किया था कि घर की प्रतेक महिला को 2000 रुपे मिलेंगे लेकिन ये नहीं कहा कि किस महिला को सास को या फिर बहु को जिसकी घर में सास है उसकी बहु को कितने मिलेंगे और जिसकी घर में सास नहीं है उनकी बहु को कितने पैसे ये करनाटा कॉंग्रेस में बात साफ नहीं किये और इसी वजह से करनाटा कंग्रेस को हम से भगाएंगे केवाल इसलिए क्योंकि उन्होंने बात कही थी वो पूरी होती दिखाईन नहीं दी है तो देखिए ये आए दिन है बिजली के दर पर बहुत बड़ा जटका करनाटक कॉंग्रेस ने जनता को दे दिया है जहाँ पर भारतिय जनतापाची के नेता लगातार चूइट कर रहे है आपको मैं बता दू सुनील देउधर उन्होंने लिखा है राजस्थान मध्यप्रदेश 76 गड़ की जनता सावधान वोट बटोरने के बाद कॉंग्रेस ने दिया करनाटक की जनता को बिजली का जटका देखिए कॉंग्रेस का विश्वास घात इसके साथ आपको बता दे के वैंकटेश इनके करनाटक कॉंग्रेस के नेता पशुपालन मंत्री है उन्होंने गाय को काटने वाली बात कही थी भैसों को जब काटा जा सकता है तो गाय को क्यों नहीं उसको लेकर भी BJP धरना दे रही है वीडियोज वारल हो रही है जो मैं देख पा रही हूँ आपको मैं बता दू कि वीडियोज में केव एंकर टेश को जम कर उनकी धजिया उड़ाई जा रही है यूँकि उनके बयान ऐसे थें कहा जा रहा है कि केवल कुछ वर्ग को खुश करने के लिए करनाटक में इनके पशुपालन मंत्री ने गाय को काटने की बात कही क्या जरू रहे है कि हिंदू धर्म इससे आहत होगा आपने हिंदू धर्म का लाज नहीं रखा करनाटक कॉंग्रेस देखे दर्चर को बेनकाब होती हुई नजर आ रही है जोहाँ पर इनके पांच गैरंटी को लेकर वहाँ पर धरना भारती जंदरपार्टी बहुत बड़े अस्तर पर दे रही है अभी भारती जंदरपार्टी वहाँ पर विबक्ष में है इसके साथ आपको बता दे के वैंकटेशर की बातों से वहाँ की जंदा आहत हुई है इसको लेकर भी बैंगलोर में प्रोटेस्ट चल रहा है जहां पर बिजली के दर क्यूं बढ़ाएं के वैंकर बैयान से अब उनको सजा मिलनी चाहिए उनके ओपर कारवाई होनी चाहिए ऐसी जंदा की मांग है इसके साथ आपको बता दे कि भारती जंदा पार्टी ने पोस्टर्स लगाए हैं जहां पर पहले उन्होंने जंदा को बताया कि इन्होंने तो ये बोल कर ये सत्ता में यानि राहूल गांधी ने कहा था राहूल गांधी के बयान ट्विच हो रहे हैं वाइरल हो रहे हैं राहूल गांधी ने कहा था हमारी कॉंग्रेस की सत्ता आएगी ही और हम जो बोलते हैं वो कर दिखाते हैं सत्ता आते ही हम सभी गैरेंटियों को लागू कर देंगे जबक करनाटक कॉंग्रेस ने नहीं बताया तो जनता इस फिर ठगा हुआ महसूस कर रही है करनाटक की जनता अब तरस्थ हो गई है जबकि अभी ही इनकी सर्थकार बनी है तो देखिए मैंने आपको पूरे विस्तार से बता दिया है बिजली के दर बढ़ चुके हैं 2.89 पर यूनि होगा केवल 10 फीसद तर छूट मिलेगी इसके साथ के वेंकर टेशर का ये बात कहना गाय को काटने वाली बात पांच गैरंटियों को अभी भी लागू नहीं की गई है केवल बाते बनाई जा रही है और यहां पर हीमाचल में भी कॉंग्रेस की सब्ता बेनकाब हो गई है तो रेखने वाली बात होगी रेखे 24 में लोग देखेंगे ये बात कि कॉंग्रेस पार्टी कौन से वादे को बोल कर आई थी और जमीनी स्तर पर उन बादों का क्या हाल है तो कॉमेंट कीजिए बिजली की तो बहुत बड़ी सौगात कॉंग्रेस पार्टी ने करनाटक की जन्ता को दे दी है ग्रे जोती योजना में डेंट पड़ता दिखाई दे रहा है आपकी जो भी राय हो आप कॉमेंट करके बताइए बहुत शुक्री आपका